हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे S S women's versus A S women's यानी कि सिडनी सिक्सर्स वुमेन्स और एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स के बीच में जो वुमेन्स बीबीएस बीबीएल यानी कि डब्ल्यूबीबीएल का जो मैच नंबर पाँच खेला जाएगा, इसको कवर करेंगे। वीडियो पूरा देखिएगा। फिर से बता दूं, Sydney Sixers women versus Adelaide Striker women के बीच में ये वुमेन्स बीबीएल का मैच नंबर पाँच खेला जाएगा। डिटेल में कवर करने वाले दोस्तों सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, कौन कौन से ग्यारह प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आज के मैच में, जिनको आप लोग अपनी टीम में बैक करोगे। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए कौन से प्लेयर बनेंगे, इवन आप लोग अपनी टीम में सेफ ऑप्शंस में कौन से प्लेयर रख सकते हो और आप लोग अपनी टीम में ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कौन से प्लेयर को रखोगे। देखो ट्रम्प कार्ड प्लेयर की जो वैल्यू रहेगी ना इस मैच में वो सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है और कौन से प्लेयर आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शंस बन सकते हैं सबके बारे में बताऊंगा। जैसा कि मैंने लास्ट मैच जो कवर किया था डब्ल्यूबीबीएल का, उसमें एक प्लेयर मैंने मेंशन करी थी निकोल क्रे, जिसका सिलेक्शन जब मैं वीडियो कवर कर रहा था ना उस टाइम पे था भाई केवल इकतीस परसेंट के आसपास, ठीक है। लेकिन मैंने आपको वीडियो में आपको क्लियर कर दिया था कि भाई इकतीस परसेंट सिलेक्शन भले ही हो बट ये प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगी। इवन आप लोग कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, ये भी मैंने आपको बोला था इतना कम सिलेक्शन होते हुए। और अगर आप लोग उस मैच के रिजल्ट देखोगे ना, उस अकेली बंदी ने एक सौ आठ पॉइंट्स करके दिए थे। तो भाई आपको जो इन्फॉर्मेशन दी जाएगी ना प्लेयर के बारे में वो एक अलग लेवल रहेगी, मतलब सभी प्लेयर के बारे में जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दूंगा कि भाई कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है और कौन से प्लेयर को छोड़ के चल सकते हो। तो पूरा वीडियो देखोगे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, कोई कंफ्यूजन नहीं बचेगा। एक एक चीज़ें डीपली आप लिए मैं कवर करने वाला हूँ, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए। सिडनी सिक्सर्स अपना पहला मैच विन कर चुकी है, जबकि एडिलेड स्ट्राइकर अपना पहला मैच ऑलरेडी हार चुकी है। तो वीडियो में आगे बढ़े दोस्तों, उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, सबसे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, लाइक में बहुत कंजूसी करते हो भाई, दबा के वीडियो को लाइक करिएगा, दबा के वीडियो को शेयर करिए जो भी आपके भाई बंधु फैंटेसी खेलते हैं, ठीक है। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है भाई Telegram Channel को ज्वाइन करना। देखो ये हमारा Telegram Channel है, ठीक है, इसको आप लोग ज्वाइन जरूर करना। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, सबसे ऊपर आपको टॉप में एक पिंड कमेंट मिलेगा, वहाँ पे लिंक है भैया, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। जुड़ने का बेनिफिट ये मिलेगा, टॉस के बाद कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम में कोई भी चेंज करेंगे लास्ट मोमेंट, या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी आप लोग अपनी ग्रैंड लीग की टीम में कौन से प्लेयर पे रोटेशंस कर पाओगे, सारी चीजें टॉस होने के बाद आपको फाइनली टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा, ठीक है। ये हमारा Telegram Channel है और यही हमारा एकमात्र ओरिजिनल Telegram Channel है भाई, ये भी ध्यान रखना। इसके अलावा जितने भी मेरे नाम से चैनल मिलेंगे सारे फेक मिलेंगे। ओरिजिनल Telegram Channel को ज्वाइन करना, जिसका लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगा, सिर्फ उसी लिंक से आप लोग ज्वाइन करेगा, ठीक है। तो फटाफट जाइए और सबसे पहले तो आप लोग भाई टेलीग्राम को ही ज्वाइन कर लीजिए। मैच की बात करते हैं भाई, सीधा सीधा यहाँ पे आ जाओ। एक बार फिर से बता दूं, सिडनी सिक्सर्स वुमेन्स और एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स के बीच ये मैच खेला जाएगा। पहले चलते भाई पिच रिपोर्ट पे, फिर आएंगे टीम सिलेक्शन पे। तो पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं, वेन्यू की बात करें, सबसे पहले नॉर्थ सिडनी ओवल के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। यहाँ का जो विकेट है एक बैटिंग सरफेस विकेट आपको देखने को मिल सकता है। अब देखो जो बाकी के मैचेज हुए ना उनके कंपेरिजन में इस विकेट पे आपको शायद थोड़े बेहतर रन देखने को जरूर से मिल जाए, ठीक है। ओवरऑल बात करूं इस वेन्यू पे टोटल पचास मैच खेले जा चुके हैं डब्ल्यूबीबीएल के, जिसमें फर्स्ट बैटिंग का विन परसेंटेज लगभग बावन परसेंट के आसपास है, सेकंड बैटिंग का लगभग यहाँ पे भाई बयालीस परसेंट के आसपास है। स्लाइटली एडवांटेज कह सकते हो थोड़ा सा भाई, जो कि फर्स्ट बैटिंग को सपोर्ट कर सकता है, लेकिन दोनों टीम्स बढ़िया टीम्स है, दोनों टीम्स की बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों स्ट्रॉन्ग है। तो मेरे हिसाब से जो एवरेज स्कोर इस वेन्यू पे हो सकता है वो मैं देखो एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन के आसपास मान के चलूंगा, ठीक है। इतना स्कोर किसी भी टीम को इस वेन्यू पे करना पड़ेगा, जो भी पहले बल्लेबाजी करना है, इससे कम स्कोर बनेगा तो शायद यहाँ पे डिफेंड करना थोड़ा सा मुश्किल जरूर बन सकता है। विकेट की बात करें, पेसर्स को बढ़िया हेल्प है और इवन आपको बता दूं पिछले दस मुकाबले जो इस वेन्यू पे खेले गए उनमें भाई फास्ट जो बॉलर है ना उन्होंने छियासठ विकेट लिए और जो स्पिन गेंदबाज है उन्होंने केवल इक्यावन विकेट लिए। तो यहाँ पे पेस जो रहेगी ना, यानी कि जो फास्ट गेंदबाजी है, फास्ट बॉलर्स हैं, वो थोड़ा डोमिनेट करके जरूर से चल सकते हैं, तो ध्यान रखिए। बाकी वुमेन का मैच है तो स्पिन भी इंपॉर्टेंट है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो मेन जो स्पिन गेंदबाज है जो पूरे चार ओवर डालेंगे ना वो आप लोग जरूर रख लेना। वो कौन सी प्लेयर होंगी आपको टीम सिलेक्शन के टाइम बता दूंगा, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, बस पूरा वीडियो देखिए। रेनी कंडीशन से बारिश के चांस हो सकते हैं और यहाँ पे बारिश के चांस एक्चुअल में बन सकते हैं भाई, ये थोड़ा ध्यान रखिए। बट बारिश देखो किसी के हाथ की चीज़ नहीं है भाई, फिलहाल उसको साइड कर दीजिए। एवरेज जो स्कोर है पांच टी ट्वेंटी के एक सौ अड़तालीस के आसपास है। मैंने आपको कितना मेंशन करा, एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला कि ये जो विकेट है ना इस पर इतना स्कोर तो भाई करना पड़ेगा, अदरवाइज शायद यहाँ पे डिफेंड करना स्कोर को थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है अगर एक सौ पैंतालीस चालीस से नीचे का स्कोर बनेगा, तो ये आप लोग थोड़ा ध्यान रखिए। और सिडनी सिक्सर्स वो टीम है जो पहले ही मैच में ऑलमोस्ट एक सौ अस्सी के आसपास का टारगेट चेज करके मैच को विन करके आई है, तो बैटिंग को उनकी हल्के में लेके तो बिल्कुल भी मत चलना, ठीक है। टोटल विकेट आपको बता दिए। तो वेन्यू के बारे में दोस्तों आपको सिर्फ इतनी चीजें ध्यान में रखनी है, जो जो चीज़ बताई है, जितना एवरेज स्कोर बताया है उसी हिसाब से टीम सिलेक्शन करोगे तो ही आपको ज़्यादा बेनिफिट मिल पाएगा, ठीक है। अभी हम लोग लौटते हैं भाई सीधा सीधा अपने टीम सिलेक्शन की तरफ। यहाँ से आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, एली यहाँ पे अनअवेलेबल रहेंगे, ब्रैक पैटरसन पहली ऑप्शन है, सराब राइसे दूसरे ऑप्शन है। सराब राइसे के बारे में एक चीज़ बता दूं, ये नॉर्मली है तो भाई किसकी, स्कॉटलैंड वुमेन्स की प्लेयर, ठीक है, लेकिन पहले ही मैच में सराब राइसे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके गई, सेकंड डाउन बल्लेबाजी करने उतरी, छत्तीस रन की काफ़ी बढ़िया पारी खेली। उसके बाद में बात करें ब्रैक पैटरसन, देखो काफ़ी अच्छी प्लेयर है, लेकिन थर्ड डाउन बल्लेबाजी पहले मैच में केवल सात रन कर पाई। सेफली जाओगे आपके पास में ब्राइसे सीधा सीधा टीम में बैक करोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर थोड़ा सा हल्का सा रिस्क उठा सकते हो ना तो आप लोग यहाँ पे भाई ब्रैक पैटरसन को बैक कर लो, क्योंकि दुनिया तो दौड़ेगी ब्राइसे के पीछे। अगर ये बंदी फ्लॉप गई, इससे बेहतर अगर पॉइंट मान लीजिए दो पॉइंट भी अगर एक्स्ट्रा करके दे दी ना पैटरसन ने, वो भी आपके लिए बेनिफिट ही करके जाएंगे भाई, ये ध्यान में रखो, ठीक है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में रिस्क उठाओ तो विकेट कीपर पे ही रिस्क उठाना, ऐसा नहीं है कि बैटिंग सेक्शन का प्लेयर ड्रॉप करके आप लोग भाई विकेट कीपिंग सेक्शन का प्लेयर पिक करने जा रहे हो, तो वो गलती मत करना, ठीक है। सेफली जाओ, अभी फिलहाल अपने पास में ब्राइसे बढ़िया विकल्प है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में आएंगे दोस्तों, एलिस पेरी तो कॉमन पिक है, पहले मैच में इक्यासी रन की भाई साहब क्या गजब की पारी खेली। दूसरी चीज है, दो विकेट भी लिए पूरे चार ओवर गेंदबाजी। अब पूरे चार ओवर अगर एलिस पेरी करेगी गेंदबाजी तो भाई इनसे बेहतर तो ऑप्शन आपको कैप्टनसी में नहीं मिलने वाली, ये चीज़ तो लिखवा के ले लो। तो एलिस पेरी तो सीधा सीधा कैप्टनसी लगा दो भाई इनके ऊपर, ये तो आपकी टीम में सीधा कैप्टनसी पे जरूर आएंगी। ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे, दोनों साइड आपके लिए प्लस पॉइंट है, ठीक है। लोरा वोल्वेडोट पहला मैच खराब गया, कोई दिक्कत नहीं है, काफी अच्छी प्लेयर है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी अभी रिसेंटली बढ़िया फॉर्म इन्होंने दिखाई थी। लास्ट मैच में तो केवल पांच ही कर पाई, एक आध मैच जाएंगे भाई किसी प्लेयर के खराब, कोई इशू नहीं है, बट फिर भी आप लोग बैक करो, ठीक है। काफी अच्छी प्लेयर। और दूसरी चीज मेंशन कर दूं, यहाँ की जो विकेट है ना वो थोड़ा सा बैटिंग कंडीशंस को फेवर कर सकती है। अब उस केस में क्या है कि लोरा वोल्वेडोट फिर आपके लिए कहना है कि ट्रम्प कार्ड में कैप्टन वाइस कैप्टन जा सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में मंदाना अनअवेलेबल रहेंगे। एच एर्मिडे की अगर बात करेंगे दोस्तों, पहला मैच इनका भी काफी बढ़िया गया था, ओपनिंग बल्लेबाजी करी थी भाई, तीस रन की पारी इन्होंने खेली थी, ठीक है। अभी मैं इनको फिलहाल ड्रॉप कर रहा हूँ, इनके ऊपर बाद में डिस्कस करेंगे, पहले थोड़ा सा नीचे आओ। कैटी मैक देखो ऐसी प्लेयर है जिनका लास्ट मैच की वीडियो मेरी अभी जाके देखना, मैंने आपको क्लियर बोला था कि भाई अपनी टीम में डिफरेंशियल पिक में उठा लेना, पहले ही मैच में परफॉर्मेंस करके आपको शायद वन साइडेड विन करवा दे, और अच्छी प्लेयर आपको मेंशन मैंने कर दी थी पहले ही, सिलेक्शन कम था हालांकि तब उनका, ठीक है, लेकिन आज के मैच में सिलेक्शन इंक्रीज हो चुका है। पहला मैच खेली थी सैंतीस रन की एक बढ़िया पारी आई थी, लेके चल सकते हो। अभी मैं इनके ऊपर बाद में आऊँगा, पहले एक बार जो जो मेन प्लेयर है ना उनके ऊपर थोड़ा डिस्कस करेंगे। पेन्ना की बात करें, वन डाउन बल्लेबाजी, पहला मैच चौदह, ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग की टीम में फिलहाल मैं प्रेफर आपको नहीं करके चल रहा हूँ, ये ध्यान रखिए, ठीक है। वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। क्रेमागल की बात करेंगे दोस्तों बैटिंग में, तो भाई ये देखो थोड़ा सा नीचे जा सकती है, ठीक है। लास्ट मैच में आठ रन करते, बैटिंग ऑर्डर की बात करो तो ऑलमोस्ट यहाँ पे फिफ्थ या फिर सिक्स्थ डाउन के आसपास आएगा, तो मुझे नहीं लगता अभी आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट कोई चॉइस ये बन सकते, तो फिलहाल ड्रॉप करके चलो। अभी मैं पेरी और वोलवेड और दो मेन प्लेयर्स को लेकर चलूंगा। एर्मिटेक के बारे में और भाई मैट के बारे में थोड़ा बाद में डिस्कस करेंगे, पहले जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट चॉइसेस है ना उनको ट्राई करते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में कैर अनअवेलेबल रहेंगे, T McGrath most important, last match बोला था कैप्टनसी ट्राई कर सकते हो। एग्जाम्पल दिया था कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भाई यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने इनका प्रॉपर यूज ढंग से नहीं किया था, ठीक है। और मैंने वहां पे भी आपको मेंशन किया था जब मैंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की वीडियोस कवर करी थी कि भाई मैग्राथ जैसी प्लेयर को जितना ऊपर टीम खिलाएगी ना उतना बेनिफिट हो सकता है ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की टीम को, बट वो नहीं चीज़ उनको समझ आई, काफ़ी नीचे इनको बल्लेबाजी में रखा, तो इनका प्रॉपर यूज तो वहाँ पे नहीं कर पाए थे। लेकिन पहले मैच में इंपैक्ट छोड़ दिया बंदी ने आते ही इक्यावन रन की पारी। सेकंड डाउन बल्लेबाजी, एक ओवर गेंदबाजी करवाई थी, उसमें विकेट इनको नहीं मिले। गेंदबाजी कर सकती है, ये मैंने आपको लास्ट मैच की वीडियो में कवर कर दिया था, और ये भी बोला था कि भाई पूरे चार करेंगे नहीं करेंगे उसकी गारंटी नहीं है, बट ये गेंदबाजी जरूर कर सकती है। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बल्लेबाजी में तगड़ी हार्ड हिटिंग भी कर सकती है, वो भी ध्यान रखिए, ठीक है। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस पे ले लो जो आपके पास में दूसरे विकल्प आएगी। गार्डनर पहला मैच बहुत ही खराब गया, बट कोई इशू नहीं है, वन डाउन बल्लेबाजी करी थी, दो ही रन कर पाई, गेंदबाजी में विकेट नहीं मिले, बट ऐसी प्लेयर है जो ऊपर बल्लेबाजी के साथ में चार ओवर गेंदबाजी देके चलेगी, ठीक है। तीसरी प्लेयर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जो आपके लिए सेफ ऑप्शन डिजर्व करके चलेगी, मत छोड़ के चलिएगा। नीचे आएंगे जैमा ब्रेसबी की अगर बात करेंगे, जो कि लास्ट मैच सिर्फ दो ओवर डाल के गई थी और दो ओवर में इनके नाम एक विकेट था। अब ऑप्शंस देखोगे एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स के पास में ना बहुत सारी आपको दिखेंगे, और इवन आपको बता दूं कम से कम इन्होंने छह से सात बॉलिंग ऑप्शंस का यूज करा था लास्ट मैच। अब इतने बॉलिंग ऑप्शंस का यूज होगा तो एक चीज तो बिल्कुल कंफर्म है कि भाई गेंदबाजी तो कट होगी किसी ना किसी प्लेयर की, बस वो ध्यान रखिए, ठीक है। तो जैमा बेरेसबी के साथ में जाना चाहो जा सकते हो, बैटिंग ऑर्डर काफी नीचे रहेगा, ये ध्यान में रखिए। गेंदबाजी में पूरे चार डालती है तो मैं इंपॉर्टेंट समझूंगा, अदरवाइज शायद उतना इंपैक्ट ये ना छोड़ पाए। ओप रेंडग्रेस्ट के साथ में फिलहाल चलेंगे, क्योंकि एक तो टीम ने ऊपर बल्लेबाजी करवाई, ऑलमोस्ट फिफ्थ डाउन के आसपास आई थी, नौ रन करे थे, कुछ खास था नहीं, लेकिन गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि भाई पूरे चार ओवर डाले थे, और जब पूरे चार ओवर अगर ओप रेंडग्रेस्ट जैसी गेंदबाज कर रही है ना तो फिर भाई इनके इंपॉर्टेंस तो सीधा सीधा बढ़ जाएगी, और एक विकेट भी लेके गई थी, वो भी ध्यान रखिए। तो इंपॉर्टेंट चॉइस है। अभी मैं इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, ये ध्यान में रखो, सिर्फ एज ए नॉर्मल प्लेयर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में नेकलिन काफी नीचे छोड़ दो। यहाँ पे सी ब्रे की अगर बात करेंगे, लास्ट मैच ब्रे ने देखो सिर्फ एक ओवर डाला था और एक विकेट इनके नाम था। अब देखो यार गेंदबाजी कट होगी ना तो शायद ये प्लेयर उतना इंपैक्ट ना छोड़ पाए, तो फिलहाल इनको ड्रॉप करके चलिए। यहाँ से टी मैगराथ, एलिस गार्नर और उसके बाद में आपके पास में ओ प्रेंडग्रेस्ट, ये तीन प्लेयर आ जाएंगे। बॉलिंग सेक्शन में मैगन शूट पूरे चार ओवर, सोफी एक्लेस्टन पूरे चार ओवर, बल्लेबाजी बैकअप आपको मिलेगा, इवन थोड़ा ऊपर ही बल्लेबाजी में आ सकती है और लास्ट मैच में दो विकेट भी थे। इंपॉर्टेंट चॉइस है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पे स्टार मार के चलिएगा, ठीक है। अमांडा वेलिंगटन देखो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, मैं आपको जेन्युइनिटी के साथ में बता रहा हूँ, जैसा कि निकोल क्रे के बारे में बोला था ना कल के मैच की वीडियो में, सेम रिपीट कर रहा हूँ वेलिंगटन के बारे में। लेकिन वेलिंगटन कब इंपॉर्टेंट है भाई, जब पूरे चार ओवर करने को मिलेंगे। अगर ओवर कट होंगे तो भाई एक दो ओवर में तो शायद ही किसी को विकेट ना भी मिले यार, ठीक है। अब टीम ने लास्ट मैच में तो दो ही ओवर करवाए, दो ओवर में नहीं मिला विकेट, अगर पूरे चार करवाते तो शायद विकेट मिलता। और दूसरी चीज़ ये बल्लेबाजी बैकअप भी बढ़िया देखी जा सकती है, और जिस प्रकार की गेंदबाजी दिख रही है सिडनी सिक्सर्स वुमेन्स की टीम की, उसको देखते हुए मुझे ये लगता है कि शायद इनकी बैटिंग भी आपके कहीं ना कहीं इस मैच में काम जरूर आ सकती है, क्योंकि एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स का विकेट जल्दी गिरने के चांस इस मैच में क्रिएट जरूर होते हुए मुझे दिख रहे हैं। बाकी गेंदबाजी में पूरे चार ओवर डाले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखो, ठीक है। लॉरेन चिटले की अगर बात करेंगे दोस्तों तो लास्ट मैच इनको विकेट नहीं मिले, पूरे चार ओवर और इनिशियली स्टार्ट कर सकती है सिडनी सिक्सर्स वुमेन की टीम के लिए, वो ध्यान रखिए। डार्सी ब्राउन की बात करें, कुछ खास नहीं था लास्ट मैच में, विकेटलेस थी। पहले गेंदबाजी करे एडिलेड स्ट्राइकर्स तो अपनी टीम में बैक कर सकते हो। शिप्पल की बात करेंगे, ठीक ठाक परफॉर्मेंस करी लास्ट मैच में, दो विकेट इनके नाम थे, पूरे चार ओवर, इंपॉर्टेंट प्लेयर। और दूसरा सिडनी सिक्सर्स मुझे वैसे भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग टीम दिख रही है as compare to Adelaide Strikers, तो मैं यहाँ से प्रेफर करूँगा सिपले के साथ में टीम में बैक करना। कैट पैटरसन की बात करेंगे तो भाई ऊपर बल्लेबाजी इन्होंने करी थी तो रन्स तो नहीं कर पाई, फिलहाल छोड़ दो, है तो गेंदबाजी सेक्शन की प्लेयर, सिंगल ओवर भी नहीं डाला। मुसांगवे आपके लिए डिफरेंशियल चॉइस, लास्ट मैच में बोला था एक विकेट इनके नाम था, ठीक है। टीम ने करवाए थे सिर्फ दो ओवर, अगर चार ओवर डालती ना मुसांगवे आपके लिए टोटल ट्रम्प कार्ड ऑप्शन बन के निकल जाती। अब नहीं करवाई भाई टीम के कैप्टन है तो हम तो क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। अगर पूरे चार करवाई तो मुसांगवे, और भाई पूरे चार ओवर अगर डाले तो यहाँ पे वेलिंगटन, ये दो प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। अभी ऑलराउंडर सेक्शन में देखो आप लोग जाना चाहो तो यहाँ पे ब्रेसबी के साथ में जा सकते हो, बल्लेबाजी भी काम आ सकती है, बट टीम को यार गेंदबाजी पूरे चार ओवर करवानी पड़ेगी, बस वो मुझे थोड़ा सा दिक्कत दिख रही है। बैटिंग सेक्शन में अभी हम लोग यहाँ से चलते हैं भाई कैटे मैक के साथ में, यहाँ से आप लोग जा सकते हो एर्मिटे के साथ में, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। तो अगर आपको नहीं रखना ना दोनों प्लेयर तो एक प्लेयर इनमें से कोई भी अपने हिसाब से ड्रॉप करके ना आप लोग यहाँ से सीधा सीधा बैक कर सकते हो, किसको भाई अमंडा वेलिंगटन को, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अभी मेरे जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं एक बारी आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे दोस्तों मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुकी है। कहाँ चेंज करोगे आपको मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करते हैं, सीधा सीधा एलिस पेरी कैप्टनसी पे तो स्टार मार दो, ये तो ऑलमोस्ट आपके फिक्स है कैप्टनसी के अंदर, ठीक है। वाइस कैप्टनसी कहाँ रखोगे, पहली ऑप्शन में रखोगे टी मैगराथ को, दूसरी ऑप्शन में रखोगे यहाँ पे एलिस गार्डनर को, या फिर ये कर सकते हो गार्डनर को भी पहली चॉइस में वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, क्योंकि मैगराथ के गेंदबाजी के चांस पूरे चार ओवर करने के कम है, लेकिन गार्डनर के पूरे चार ओवर के करने के पूरे पूरे चांस है। दूसरा ऊपर बल्लेबाजी भी कर रही है, तो पहली ऑप्शन में वाइस कैप्टनसी पे आपके पास में गार्डनर चली जाएंगी, दूसरी ऑप्शन पे लेके चल सकते हो यहाँ पे भैया टी मैगराथ को, तीसरी ऑप्शन में जिसको लेके चलोगे वो रहेगी सोफी एक्लेस्टन, ठीक है। ये जो तीन प्लेयर है ये आपके लिए वाइस कैप्टनसी की पहली चॉइस होनी चाहिए, किसके साथ, एलिस पेरी के साथ में। अब इनके अलावा और बड़े अगर आपको रिस्क उठाने हैं तो क्या करोगे, सबसे पहले लोरा वोल्वेडोट, उसके बाद में ओ प्रेंडग्रेस्ट, बट मैं सिर्फ दो प्लेयर मेंशन करूंगा।
पहली चॉइस तो आपके इन्हीं तीन प्लेयर में से होनी चाहिए। इन पे भी अगर आपको रिस्क उठाना है तो फिर आपको ये दो प्लेयर मैं सजेस्ट करूंगा। बाकी इनके अलावा मैं आपको कोई भी प्लेयर कैप्टन वाइस कैप्टन फिलहाल प्रेफर नहीं करूंगा, बस ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है अभी फिलहाल, बट इसको एक डेमो टीम मान के चलिए, सेम टीम समझ के इसको फाइनल टीम समझ के मत चिपका देना। कोई भी चेंज अकॉर्डिंग टू टॉस करना पड़ सकता है, तो जो भी चेंज करूंगा हमारे Telegram Channel पर आपको अपडेट करूंगा, जिसका लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिलेगा, उसी लिंक से ज्वाइन करना। वही एकमात्र ओरिजिनल Telegram Channel हमारा, बाकी किसी फेक चैनल के साथ में ज्वाइन मत करिएगा। टीम के नाम पे आपके पैसे लिए जा सकते तो वो गलती मत करिए। हमारे साइड से कोई पैसा टीम के नाम पे नहीं लिया जाता भाई, फ्री टीम्स आपको मिलती है टेलीग्राम पे। अगर कोई आपसे मेरे नाम से पैसे मांगता है टीम के लिए तो ये समझ जाना कि सीधा सीधा भाई वो फेक चैनल है, वो फिर ओरिजिनल Telegram Channel हमारा नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो दोस्त वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।